उत्तर प्रदेश के बांदा में कोचिंग जाते समय ऑटो में बैठी छात्रा के साथ छेड़छाड़ का मामला सामने आया था, जिसमें छात्रा के साथ छेड़छाड़ करने वाले दूसरे आरोपी को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं आरोपी रफीक और राजेंद्र ने छेड़खानी की बात को कबूल कर लिया है, जिसके बाद दोनों आरोपियों को पुलिस ने जेल भेज दिया है। बता दें कि पीड़िता ने बताया था कि खुद को बचाने के लिए उसे तेज रफ्तार ऑटो से कूदना पड़ा, जिसमें वो गंभीर रूप से घायल हो गई थी।